इनेबल एडिटिंग यहाँ पर क्लिक कर लेना है। अब इस declaration cum undertaking form fill करने के लिए हमें यहाँ पर अपनी कुछ डिटेल्स फिल करना है करना है। तो यहाँ पर हमें अपना पहला नाम डालना होता है। तो हम यहाँ पर जब भी इस तरह से नाम डालने की कोशिश करते हैं तो इस तरह से एक एरर आ जाता है। तो इसके लिए हमें एक सोल्यूशन है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इस पूरे फॉर्म को अब हमें इसको मैं रिपीट कर लेता हूँ। अब इस पूरे फॉर्म को आपको कॉपी कर लेना है इस तरह से, ठीक है। कॉपी करने के बाद इस तरह से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसके बाद आपको नया वर्ड को वर्ड फाइल को खोलना है इस तरह से। नई वर्ड फाइल यहाँ पे नई वर्ड फाइल पे जाके इसको ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर ये पेस्ट कर लेना है। अब इसमें आप एडिटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पहले नेम डालना है, ठीक है। तो इस वाले रकाने में अपना पूरा नाम डाल देना है। तो मैं यहाँ पर अपना पूरा नाम डाल देता हूँ। अब अगले में सन और डॉटर लिखा है। अगर आप लड़के हो तो यहाँ पर सन रहने देना है, अगर आप डॉटर हो तो यहाँ मतलब मुलगी हो तो यहाँ पर डॉटर रहने देना है। तो हम सन है तो इसलिए हम डॉटर को कट कर देंगे और यहाँ पर अपने पिता का नाम डालना है। पिता का नाम डालने के बाद अब यहाँ पर इस वाले रखाने में आप कितने साल के हो वो डाल देना है, ठीक है ठीक है। इसके बाद हमें नीचे आना है और एट रेसिडेंट यहाँ पर इस वाले रखाने में अपने गांव, सिटी, विलेज का नाम डाल देना है इस तरह से, ठीक है। इसके बाद हमें आगे आना है और यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। और यहाँ पर आपने आप किस चीज़ के लिए बिजनेस करते हैं instamojo पर, तो यहाँ पर अपना बिजनेस डाल देना है। तो हम डाल देते हैं डिजिटल प्रोडक्ट्स। इस तरह से डिजिटल प्रोडक्ट्स डालने के बाद आपको यहाँ पर एक है आ, दूसरे नंबर वाला I am sole owner, ठीक है, of preparation corner optional year under the name. यहाँ पर यहाँ पर I am the लिखा है तो यहाँ पर सोल ऑनर है, तो यहाँ पर अपना नाम डालना है, मतलब ऑनर का नाम डाल देना है, ठीक है। तो नहीं, मैं ऑनर का नाम डाल देता हूँ। इसके बाद आपको आगे दिखा रहा है तो यहाँ पर आपको जो ये वाला ऑप्शन है प्रिपोरिनशिप कॉर्नर, तो इसको आपको रहने देना है। और यहाँ पर आप अपना काम कितने सालों से कर रहे हो तो वो साल डालना है। तो हम डालते हैं वन ईयर, ठीक है। तो यहाँ पर अपना नेम डालना है और यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर डाल देना है।
एक बात ध्यान रहे, यहाँ पर आपने पैन कार्ड पे जिस जैसा अपना आपका नेम है उसी तरह से नेम डालना है, ठीक है। इस तरह से पैन कार्ड और पान कार्ड का नाम डालने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको अपनी ये जो पेज हमने अभी एडिटिंग किया है, अब इसको हमें प्रिंट आउट निकालनी है अपने प्रिंटर से। और यहाँ पे अपनी सिग्नेचर करनी है, आपकी सिग्नेचर यहाँ पर करनी है। यहाँ पे आपकी गांव, सिटी जो भी है इसका नाम डालने डाल देना है, अपने प्लेस का नाम। यहाँ पे डेट डालनी है जब भी आप इसको सबमिट करेंगे उस टाइम की डेट। और यहाँ यहाँ पर आपका पूरा नाम डाल देना है। और यहाँ पर आपका पूरा नाम डालने के बाद हम इसको अब अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसको बिजनेस रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट में अपलोड कर सकते हैं। आपने अब प्रिंट करके अपने कंप्यूटर में अगर फाइल सेव कर लिए तो आप यहाँ पर click here to select file पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर हम Declaration cum Undertaking वाला जो हमने फिल किया था इसको हम यहाँ पर सबमिट करेंगे। वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि हम जो भी इंफॉर्मेशन बता रहे हैं अभी किसी ने भी नहीं बनाई है, ठीक है।